हेलो दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो tutorial में, जहां सीखते हैं कंप्लीट एडवांस Excel. Excel 2020-21 के हम फॉर्मूला के चैप्टर नंबर 7 DATABASE फॉर्मूले में आ गए हैं। DATABASE फॉर्मूले की एक खासियत है कि सारे फॉर्मूले एक तरीके से ही लगते हैं। जैसे मेरे पास data है जो कि आप देख पा रहे हैं, और मुझे इस data में चाहिए टोटल चाहिए, टोटल सम चाहिए क्वांटिटी का इस कंडीशंस के बेस पे। तो यहाँ पे आप एक एक करके सम इफ्स लगाएंगे। कल के डेट में कंडीशन चेंज हुआ तो फिर से वापस सम इफ्स लगाना पड़ेगा। तो यहाँ DATABASE फॉर्मूलेज है जिसको हम डी सम कहते हैं। और DATABASE फॉर्मूले की जो लगाने का तरीका है, सारे के सारे फॉर्मूले सेम तरीके से लगते हैं, बस रिजल्ट अलग अलग है। जैसे कि डी सम लगाया और हमने पूरा का पूरा अपना data सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद किस फील्ड का टोटल चाहिए उस फील्ड को सिलेक्ट कर लीजिए और अपना क्राइटेरिया सेलेक्ट कर लीजिए। ध्यान रखिए क्राइटेरिया में हेडिंग होना चाहिए क्योंकि हेडिंग से ही कंसीडर करता है। तो ये सम दे दिया कि मतलब इसके बिहाफ पे टोटल 470 हमारी क्वांटिटी है। एवरेज चाहिए तो डी एवरेज, हम यहाँ पे डी एवरेज का फॉर्मूला लगाया, यहाँ पे पूरा का पूरा डेटाबेस को सिलेक्ट किया। फिर अब यहाँ फील्ड सिलेक्ट करने की जगह पे मैं यहाँ पे क्वांटिटी लिख भी सकता हूँ मैनुअली इन्वर्टेड कॉमा, और फिर हम यहाँ क्राइटेरिया को कर लिए सिलेक्ट एंड एंटर। अब यहाँ पे डी मैक्स में मैं पूरा का पूरा डेटाबेस सिलेक्ट कर लिया, कॉमा क्वांटिटी कर लिया और यहाँ पे क्राइटेरिया को सेलेक्ट कर लिया। तो मैंने इस बार क्या किया, पूरा सीट सेलेक्ट कर लिया, मतलब कि पूरा का पूरा कॉलम सेलेक्ट कर लिया। ऐसे हमारे पास होता है डी मिन का फॉर्मूला, जिसमें हम डेटाबेस को सेलेक्ट करेंगे, किसका मिनिमम चाहिए तो क्वांटिटी का मिनिमम चाहिए, और क्राइटेरिया हमने अपना सेलेक्ट कर लिया ए क्राइटेरिया, तो ये आपका डी मिन आ गया। काउंट चाहिए तो मैंने यहाँ पे डी काउंट का फॉर्मूला लगा लिया और पूरे के पूरे डेटाबेस को सिलेक्ट किया, क्वांटिटी को सिलेक्ट किया काउंट के लिए और क्राइटेरिया सिलेक्ट कर लिया, तो ये हमारा काउंट आ जाएगा। डी काउंट ए, अब काउंट ए जो है वो क्या करता है, टेक्स्ट को काउंट करता है। तो डेटाबेस सिलेक्ट करने के बाद मैंने इस बार सिलेक्ट कर लिया प्रोडक्ट को और फिर क्राइटेरिया में दिया और ओके कर दिया, तो ये प्रोडक्ट को काउंट करके दे दिया। अब बात करते हैं डी गेट फॉर्मूला। जी हाँ, डी गेट फॉर्मूला।
डी गेट फॉर्मूला क्या होता है, जैसे कि मुझे पास रेफरेंस, ऑनलाइन, पीपल 4 और होम की क्वांटिटी देखनी है, तो मैंने यहाँ पे लगाया फॉर्मूला डी गेट। तो वी लुकअप में इतने सारे कंडीशंस के लुकअप करने के लिए आपको लंबा चौड़ा लगाना पड़ा था कॉन्केट का फॉर्मूला, बट यहाँ सिंपल है। हमने इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे दिया फील्ड, मुझे चाहिए इसमें क्वांटिटी, और हमने अपना सेलेक्ट कर लिया। लेकिन हमने गलती क्या किया, इसमें हेडिंग सेलेक्ट नहीं, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ रहा है, इसमें आपको हेडिंग सेलेक्ट करके देखना हो। जी हाँ, अब यहाँ देख सकते हैं कि 5 आ गया, तो यहाँ पे आपका ये रहा 5। लेकिन इसमें अगर रिपीट होगा, जैसे कि मान लीजिए कि मैंने इसको रिपीट कर दिया कंडीशन को, फिर आपको नम का एरर आ जाएगा। तो डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए, इसलिए इतना पॉपुलर नहीं है। इसमें दो प्रॉब्लम हो गई कि हेडिंग तो चाहिए ही चाहिए, और दूसरा अगर डुप्लीकेट होगा तो नम का एरर देगा, जिस कारण से ये फॉर्मूला उतना डी गेट का पॉपुलर नहीं है। उसके बाद डी प्रोडक्ट है, ये आपको मल्टीप्लाई कर देता है, डी स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेता है, ये आपका डी स्टैंडर्ड पॉपुलेशन होता है। इसके बाद डी सम वेरिएंस निकालता है, और यहाँ पे डी वेरिएंस निकाल देता है। तो ये फॉर्मूले छोटा सा फॉर्मूला था। अगली फॉर्मूला हमारे information कैटेगरी की है, तो अगले फॉर्मूले में हम बात करेंगे आगे की चीजों पे। Thank you.